2004 में बहुत हुई महंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकाँ जब 400 रुपिया गैस का सिलिंडर था तब एक मंतरी विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंतरी जी कहा है आये तो सही अब तो 1100 हो गया है गैस क कि दॉलिर की किम्मत और रुपिये को साथ जिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रधान मंतरी जी की उम्र के साथ रुपिया कॉंपिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रधान मंतरी जी अच्छे थे लेए उन्होंने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगे आज रूपिय की किम्मत चली गई है सच को परिशान करने या जैल में डालने से ना रावन का शासन सलामत रहा था ना गंस का रहा था ना अंग्रेज का रहा था आपका कहां से रहेगा मैं महदें मैं महंगाई पे एक चंद लाइनों के साथ अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ मैं महंगाई पे चंद लाइनों के साथ चंद लाइनों के साथ मेरी बात शुरू करना चाहता हूँ महिंगाई पे हाई रे बाजपाई महिंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई हाई रे बाजपाई महिंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई देश वासियों के जीवन को बना दिया दुखदाई मोदी जी कुछ वर्ड कोईन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने कोईन किया टॉप टॉमेटा ओनियन और पोटेटो टॉप और ये आम आदमी के लिए आम नागरी के लिए टॉप जरूरी होता है उसकी प्राइजिस टॉप पे चड़ा दिया आपने ये हकीकत है कहते थे 2014 में बहुत हुई महिंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकार मैं आपको ये कहता हूँ आपके जरीय मोदे वित मंत्री जी मैं उसकी बहुत इज़त करता हूँ जवारलाल नहरू युनिवर्सिटी जहांसे बहुत अच्छे अच्छे लोग निकले उस जेनियू की वो पासाउट है वहीं से उन्होंने शिक्षा ली है जिनको कुछ लोग शासक पक्ष के जुड़े हुए कहते हैं देश द्रहिवों का अड़ा गुंडो का अड़ा मैं उस जेनियू का बहुत समर्थित हूँ मैं वितमंत्री जी से गुजारिश करता हूँ कि आप आप तो सम्वेदन्शिल है आप जड़ा गुजरात के उस अखबार को चार दिन पहले के उठा के देख लेना एक एजुकेटेट बंदा सुसाइट करता है और एक सुसाइट नोट में लिखता है कि मैं मर रहा हूँ मैं पढ़ा लिखा मुझे रोजगार नहीं मिला मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे खर-परिवार का पोशण नहीं कर सकता हूँ मैं आत्म हत्या कर रहा हूँ मैं दूसरी बात आपसे करता हूँ उस बोटार डिस्ट्रिक के बोटार डिस्ट्रिक के रोजीद विलेज में मोहदे एक कांड होता है मात्मा गांदी जी की गुमी जहां नशा बंदी है शराब बंदी है वहाँ शराब बिक नहीं सकती है वहाँ पे जहरीली शराब आती है 75 लोग जान गुआ देते हैं मैं विशे इसी के जुडाए में कहता हूँ और उसी वक्त पे कुछ बच गए उनकी आखे गई किड्नी गई वो कहता है इंटर्यू में कि मैं मजदूर हूँ मैं शराब नहीं पीता था महंगाई इतनी है महंगाई इतनी है कि मैं डबल सिफ्ट में काम करके डबल मजदूरी करता था इतनी तन्तोड मेहनत करता था कि रात को सोने के लिए मैं थोड़ी सी शराब लाके पीता था और जिसमें जहरीली शराब आई मैं आपके जर्ये वित मंत्री जी से गुजारिश करूँगा कि प्रदान मंत्री जी तो अब गए वो वहार उजिद नहीं गए थे उन गरीब के आँसू पहुचने नहीं गए वित मंत्री जी आप पधारो मैं आपके साथ चलूँगा हम दोनों जाएं और उसके घर के लोगों के आँसू देखके फिर आप स्विकार करना कि महंगाई है कि नहीं और हम दोनों जाएं और वो परिवार कहे कि महंगाई नहीं है मैं आप से और इस हाउस से भी माफी मांगूगा कि मैंने जो बाशन दिया था वो मैं विड्रो करता हूँ और माफी मांगता हूँ हकिकत तो ये है कि लोग बहुत परिशान है हमारी बात उपोजिशन की बात लोग तंत्र में सरकार को सुनना चाहिए और लोग तंत्र में उपोजिशन की बात मानना भी चाहिए पर आज का दौर ऐसा नहीं है इसलिए मैं इसलिए मैं मेरी बात नहीं मैंने जब आज के प्रधान मंत्री जी के आप बहुत मानते हो बहुत सुनते हो नरेंद्र भई ने कह दिया पगवान ने कह दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि जब वो वहां के गुजरात के मुख्य मंत्री थे मैं विरूदी दल का नेता थू उस वक्की वीडियो मैंने निकाली है मेरे सोसिल मीडिया पे लगाई है और आप चाहोगे तो सीधी आपको दे दूँगा उसमें मोदी जी ने कहा था महंगाई को देखके मुझे कहना पढ़ रहा है डूब मरो डूब मरो दिली वालो डूब मरो महंगाई को देखके मुझे कहना पढ़ता है भायो बैना कि ये महंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की ये कहने वाले आज नरेंद्र भाई मोदी जी का वीडियो सोसिल मीडिया पे है महंगाई से परेशान लोग महंगाई के परेशान लोग उमीद करके बैठेते कि पार्लामेंट शुरू हो रही है हमें कुछ रिलीफ मिलेगी हमें कुछ राहत मिलेगी राहत नहीं दी आपने GST का और मार मार दिया रिलीफ देने की बज़ाए GST और बढ़ा दिया और किन चीजों पे बढ़ाया आपने जो सामान्य नागरी खाता है आम नागरी कर्ड, लसी, बटर मिल्क, पनी, राई, स्वेट मुरी, जेगरी, नेचरल हनी एक हजार से नीचे वाले कमरे में कौन रुपता है एक गरीब रुपता है उस होटेल का एक हजार के कमरे के उपर भी आपने GST पाच प्रतिशत डाल दिया अरे यहां तक कि आपने स्मशान को भी नहीं जोड़ा स्मशान के उपर भी आपने GST डाल दिया इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है मौदय मैं यह कहना चाहता हूँ अभी मानिस सदश्य प्रकास जावडेकर जी कहते थे कि आप ओइल बॉंड लाए मैं आपको कहना चाहता हूँ आप आकड़े देखिए पेट्रोलियम एनालिसी सेल के आकड़े देख लीजिए आपने 27 लाख करोर रुपिये वसूल किये और बॉंड में कितने भर है आपने सिर्फ 98,000 करोर और 27 लाख करोर रुपिया आपने टैक्स कलेट किया किस नाम से आप बॉंड की दुहाई दे रहे हो महदे मैं पूछना चाहता हूँ जब 400 रुपिया गैस का सिलिंडर था तब एक मंतरी विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंतरी जी कहा है आये तो सही अब तो 1100 हो गया है गैस का सिलिंडर आये तो सही हो तदान मंतरी जी गुजरात के मुख्य मंतरी थे और जब मनमौन सी जी ने कहा कि आप स्टेट वाले थोड़ा वैट कम कीजिए तो मुदी जी ने क्या कहा था भायो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तुम धोर जालो हम कहां से दोएंगे कम करना है तो तुम तुमारा एक पैसा कम नहीं किया था बैट का आज आप महराज की दुआय देते हो एक आखरी बात करके खतम करता हूँ जब प्रदान मंत्री जी मनमौन सी जी थे महिंगाई के लिए डॉलर की किम्मत और रुपिये को साथ गिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रदान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रुपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रदान मंत्री जी अच्छे थे कि उन्हों ने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्डेट की उम्र से आगी आज रूपिय की किम्मत चली गई है ये हकीकत है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो प्रदान मंत्री गिर रहे है उसकी इज़त गिर रही है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो डेली की सरकार की इज़त गिर रही है मैं आज कहता हूँ कि आपने तो रेकॉर्ड ब्रेक कर दिया आओ तो सही कि कौन गिर रहा है आज के देश में वो दिखाई तो सही इनी लबजों के साथ आप इजाज़त दे तो दो लाइने जो सिर्फ मैंने दी है ये इसके उपर महंगाई के उपर आप अगर दो मिनिट दे दे तो मैं दो लाइने आपका टाइम ओबर हो सुका है एक कविता की दो पंक्तिया हाई हाई बाज़पाई महंगाई महरानी थोड़ी सी देशवासी पे करो महरबानी सारा देश तुम से परेशान कुछ तो पुरुपा करो सरकार आई है जब से भाज़पाई कठिन हो गई है देश की जिंदगानी स्वाद गया जीवन से बेस्वाद हो गई है देशवासी की जवानी